है गाइस वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हो आप सब आए होप बहुत ही बढ़िया होंगे आज मैं आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो लेकर आया हूं जिसा कि पिछली वीडियो में बहुत से डाउट आ रहे थे कि या रहा हमें आफ्टर मार्केट लगवानी चीए या फिर कंपनी फिटेड एक मेजर डाउट यह था कि यह जो स्टील वील रिम्स है उसे कितनी क्या कोस्टिंग में एक्सेंज होती है हमें आफ्टर मार्केट ही बेचना चीए या शोरूम में एक्सेंज करा ले डीटेल में सारी बाते करने वाले एलोई वील्स के मैं आपक की वीडियो स्पेशल ही है सिग्मा एंड डेल्टा ओनर्स के लिए विकॉस जैसा कि आप सभी को मालूम है जैटा एन अलफा से आपको एलोई मिली जाते हैं वीडियो का एंड तक जरूर देखना आपके कुछ भी डाउट हो या आपको ग्रेंड विटार पर क्या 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 चाहिए मुझे एक बार कॉमेंट में जरूर बता देना विकॉस इसके बाद हम इसके रिवर्स पार्किंग कैमेरे पर इंफो टेंड में सिस्टम की जो साउंड कॉलेटी ऐसे बहुत से कॉंटेंट आपको देखने को मिलने वाले सो वीडियो पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सो लेट स्टार्ट वीडियो इसका वेट इतना इसी से आप अंदर दा लगा सकते हो इसमें क्या है इसमें स्टील वील रिम जैसा कि मैंने शोरूम से यह एलॉइस वीट करा है जेटा वेरियंट वाले जेटा एन अलफा में यही वाले मशीन कट आते हैं इसकी प्राइजिंग आपको पढ़ने वाली 53,000 रुपीज इसे मैंने विदाउट एनी एक्सेंज लगवाया है मतलब सिर्फ एलॉइवील्स की प्राइजिंग थी 53,000 रुपीज एन अभी आपको नेक्सा की तरफ से दो एलॉइवील्स मिलेंगे स्पेशल यह और दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो इसी में मेरे एलॉइवील्स काये थे जैनिवीन एकसे एसेसरी यह आप यह बॉक्स देख सकते हो तो हमने उन्हें बुला था कि हमें अच्छी कासी पैकिंग चाहिए जो हमारे स्टील वील्स रिम से ऐसे हमें रिटन चाहि कि आपके स्टील वील्स रिम ले लेंगे तो हमें लगा कि एक टायर की बात कर रहा है फिर उन्होंने बुला नहीं चारो टायर की मिला के बारासो रुपे मतलब कुल मिला के तीन सो रुपे एक वील की मिल रही है तो हमने बुला अच्छे खासे रेट में चले जाते हैं आते हैं जहां नेक्सा की बात करें तो नेक्सा का यह पहला प्रोड़क्ट है जो आपको 17 इंचेज वील्स के साथ मिलता है तो नेक्सा का मतलब ऐसा है कि अगर आप XL6 देखोगे बलीनों देखोगे सबसमें 16 इंचेज के वील है तो उन्होंने बोला कि हमारे पास सिर्फ म मार्केट कहीं दे दोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा अब आप अगर आफ्टर मार्केट लगा रहे हो तो यह अच्छे कासे रेट में चले जाएंगे विकॉज जो ब्रिजा ओनर से जिनने स्टील वील में 16 से 17 अपग्रेट कराना अपना टायर साइज उनके लिए काम आ सकत हैं विकॉज अगर आप इसके सेग्मेंट में देखोगे तो क्रेटा सेल टॉस सब में आपको 16 इंचे वील मिलते हैं अब जीप कंपास में 17 इंचे आते हैं वो तो अलग सेग्मेंट हो गया बाकी यह है कि इसने इसके अच्छे रेट नहीं मिल रहे तो हमने सुचा इसे हम से वह भी 210 mm का प्रोवाइड करती है अब एक कॉमन डाउट आ जाता है कि हम आफ्टर मार्केट ले सकते हैं कि नहीं जैसा कि आप सभी वीवर्स को पता है मेरा सिग्मा लेने का प्लान था देन मैं डेल्टा के लिए कन्वीन्स हो गया तो जब मैं सिग्मा लेने का प्लान क सारी वीडियो देख रहा था फिर मैंने आफ्टर मार्केट लॉइस पर अच्छी कासी स्टडी करी तो इंडिया का एक पैस ब्रैंड निकल कर आया नियो वील्स अब आप मेंसे अगर कोई लगवाने का प्लान कर रहा है तो उन्होंने नाम सुना ही होगा तो मैंने बहुत स इसी रहती है ना कि इन फ्यूचर आपको कभी भी मतलब अगर आप 80 से 100 की स्पीड पर चला रहे हो तो आपको वाबलिंग जैसा इसू नहीं आने वाला है और आपके माइलेज में भी कुछ भी डिफरेंस नहीं आएगा तो यह एक चीज है अब आप मेंसे लोग बोलेंगे 30 से 40,000 रुपे में आपको काम हो जाएगा मेरा कहना यह क्यार कंपनी फिटेट लगाऊगे तो बड़िया चीज रहेगी अब दूसरा सबसे इंपोर्टेंट लॉजिक जो मैंने लगाया अब जैसे की गाड़ी जा रही है साइट प्रोफाइल से कहर को यही समझेगा कि यह लोग तो बहुत बढ़िया देंगे अगर आपको इसा दिखाना है कि मैं टॉप वेरियंट लिया है तो कोई भी देखके पता लगा लेगा कि यह वो बेस वेरियंट है अला कि इसको भी देखके लगा लेगा बर तो जो एक साइट प्रोफाइल का फॉर्स्ट इंप्रेशन आपको प्रोवाइड करती तो एलोई विल्स कंपनी लुप के लिए प्रोवाइड नहीं करती उसके दो तीन एडवांटेज रहते हैं सबसे पहली चीज़ तो यह अगर आप स्टील विल रिम को देखो गया अगर एक टायर के स्टील विल रिम को देखो गया तो आपके स्टील विल रिम के साथ नहीं आने वाला पर आप हाई स्पीड पर चला रहे हो तो कंट्रोलिंग आपको एलोई में ज्यादा कॉंफिडेंस रहने वाला है ब्रेकिंग ज्यादा एफिशेंट रहने वाली है तो यह कुछ एडवांटेज थे अब आपको मैं टायर में एक च रहती बड़ इतने बड़े लगाते मतला राउंड 18 से 20 इंचेस के लगाते तो आपको अगर क्रेज नेक्स लेवल लुक चाहरे हो तो आप करा सकते हो बड़ उससे कहीं ना कहीं आपके माइलेज पर इंपक्त होने वाला है आपका माइलेज ड्रॉप होगा स्टेबलिटी बिगड़ेगी एंड कहीं ना कहीं फिर वॉब्लिंग इशू भी आ सकते हैं इस काम चाहिए 120 140 भी चला रहे हो कि आपको कोई भी स्टेबलेटी से रिलेटेड इशू ना है माइलेज से रिलेटेड इशू ना है और लॉंग टर्म के लिए मतलब जैसे कि इतनी हाई क्लेरे विल्स लोग है तो ज्यादा बेटर रहने वाला है टॉप मोडल वाला लुक भी देना है तो मशीन कट एला वील्स के साथ जाओ एक्सेंज वाला डाउट भी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया कि आपको अभी शोरूम में कॉस्टिंग नहीं मिलेगी विकाज एलोई पे भी लेना उसी के पास आपको बैल आइकन मिल जाएगा उसको प्रेस कर लेना जिससे आपको मेरी सारी लेटेस वीडियो के अपडेट मिलते रहें